समुत कनथा नाम गाने सदारुचि समुत कनथा ये केवल भगवत संग से जो माहभागवत जन ने उनकी वचनों से उतार समुत कनथा उतकन्था पुर्वक अहाँ गोहिंद नाम इतना महामहिम कृष्ण नाम, राम नाम, राधा नाम एक लोभ जगता, एक उत्कंठा जगती, रोज अगर महिमाम सुन रहे, तो नमीन नमीन उत्षाह बढ़ता चला जाता है, और यही उत्षाह बिशेयों को परास्त करने के काम में आता है, उत्षाह इन पुरुष को बिशे परास्त करें देते हैं, और उत्षाह संपन, वो बि संपूर्ण नाम में छुपा हुआ है, बस, सारे सास्त्रों का ग्यान नाम में छुपा हुआ है, साब फल इसी में समाहित है, राधा, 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 अब कह रहें कि इसमें घातक बात है कि आपको कुछ ऐसे लोग मिलेंगे जो इस नाम की महिमा का अवहेलना करने है पूरा जीवन है नाम तुम कहते हो कि हमने इतने वर्ष जपा कुछ नहीं हुआ हम कहते हैं यह से बन करके जपो देखो कैसा रंग नहीं आता दो-چار बार नाम ले लिए खुम, मन-मानी, विविचार, गंदे आचण, गंदा बोजन, अन्वो में आएगा नाम तुम्हारे लेकिन फिर भी तुम्हारा मंगल होगा क्योंकि तुम्हारे बैंक में जमा हो गया दो-चार बार ही सही हमारी शुरुद्धा है ऐसी कि फिर भी तुमारा मंगल होगा लेकिन वर्तमान में तुम इस नाम का चमतकार देखना चाहते हो तो विचार छोड़ो गंदा अहार छोड़ो सैयम से चलो कैसे रहनी से नाम जब किया जता है वैसे करके देखो अगर आप चिला चिला के रोने न लगो कि नाम की कितनी अपार करपा है तब बताना जीवन आश्चर में हो जाएगा भगवान के रहे हैं हो आश्चर है मेरे नाम का भगवान ने तो अवतार लेकर कुछ को ही परंपत प्रदान किया लेकिन नाम जब से स्रिष्टी रची गई तब से आज तक और आगे तक जिसने नाम का अश्चरे लिया उसका मंगल करता है ए सब कुछ नाम है सब पढ़ करके साधना करके सब करने के बाद बड़े बहापुरिशों ने फिरंतिम विष्ट्रा में ही लिया है नाम चाहे कोई भी हो हरी बाबा भी शन्याशी जी थे शन्यास धारण के वे थे बाबा हरी बाबा भी महाप्रवुश्री कृष्ण चैतन्य देव को अपना आदर्श मान कर उनके वचनों के अनुस्वा बाबा बहुत ही महामाईम हरी बाबा आख उठा कैसे ने दे जब बैठे था ग्रिवा नामरस्य जुकी दे एक शेकिन भी नाम बाबा का ने रुपता था अगर उशभा में बैठे थोड़ी देर बोले नाम की विशे में या भगवत सुरूप के विशे में आख नीची की चल दिये कोई कुछ भी कुछ मतलब कौन प्रणाम कोन नमल कोई मतलब और जिस समय घंटा पकड़ करके हरी बोल नाद करते तो ऐसा लगता कि धाम से रस बरस रहा है उनकी जिव्या धाम हो गई थी चार वजे घंटा वजे जाता वावा के नाम किर्तन का और मुख्य मुख्य प्रधान प्रधान भग जूम जूम करके ये ब्रह्म वेला है इस समय जिसे आप लुक्षवा चार वजे से सत्संग ये दुरलब बात है त्रिभुवन में ब्रह्मा के लोक में भी दुरलब है ये जो आपको प्राप्त है ब्रह्मा जी को प्राप्त नहीं है बात समझ लीजिए ये जो भगवत चर्चा और कहां की रज में बैठके ब्रंदावन की रजो किस समय है सवा चार बजे सत्संग प्रारंब पता है ये केवल क्रपापात रही शुन सकते है केवल क्रपापात सब के बश की बात नहीं है ये आप दो बजे से उठकर दिन चाज्या करें तब आप चार बजे सत्संग में आप आएंगे ऐसे लोगों शे बचिये नाम कि कोई अर्थवाद की बात कहें तो कान में अंगुली डालो अर्थवाद को अरे यह सब कहने सुनने की बातें पंडितों ने लिखे दिया है थोड़ी ऐसा ऐसा पर आपको सची कहते हैं हमारे द्वारत जो भी कुछ कराया गया वो जितना उन्होंने दिया उसके आगे कुछ नहीं है जो भी साधन भजन सब ग्रेता अगया दिप्रभू ने करवाया इसको कोई एक अपराद में सब नश्ट हो सकता है एक अपराद में पूरा का पूरा ऐसे अपराद की अनंत ब्रतियों का शमन करके जो नोंने अपने चरणों का शानिद्य धामवाश और अप अपना रंग यह हुमारे शाधना की कीमत नहीं है यह हमारे जीवन की कीमत नहीं है हमारा जीवन तो किसी एक छोटे से भिसे में भी नश्ट हो सकता था यह उनकी क्रपा का यह और ये हरदय शे कहता हूं कि जहां कहीं कुछ है वो कमी हमारी है उनकी कृपा में किंचिन मात्र कमी नहीं है अब तो लाडली जू कि चरुणों में रह रहे हैं पर जीवन में कभी ऐसा मुझे अनुबह नहीं हुआ कि मैं अकेला हूँ बच्चा थे कभी हम किसी को शाथी नहीं बनाया कभी बीच में दो चार महने के लिए संत मंडली मिल गए किसी के आश्रम में कहीं ऐसा एकांतिक वातावरन साल दो साल उन आश्रमों में रुक गए मित्रता कि शिशन है जीवन में शाथी के विलहरी रहें पगपग पर अपन दे सकते थे उनका जो अपना पन मिला है उशी के बल से हम कहते हैं कि आप एक बार भी गोविन्द नहीं बोल सकते यदि वो आपको प्यार न करें तो पहले विश्वास कर लो कि उनकी तरफ से आपको श्यक्रिती मिल गई वो आपको प्यार करें इसलिए आप नाम विवस मतवारेते नहीं बोलें बचन बिचारें इनकी बाते सुनने लएक हैं अभी कुछ बोल रहे हैं अभी कुछ कर रहे हैं अभी कुछ खा रहे हैं अभी कुछ पी रहे हैं अभी कुछ सोच रहे हैं यह तो जिसे भूत के आवेश में हो ऐसे माया के आवेश में कुछ इसे करोनों की बात माननी ने एक ब्रहम हवोद שמתन महापुरुष स्की बात को इब विश्व पर भारी परबर ब पड़ेगी कि वह बोद शंपन न है वो अनुभूत बचन बोलता है यह जितनी हम बाते हैं आज सुना रहे हैं आपको इस शाव उन परमहन्षों की बाते हैं जिनों या तो कोई पुराण वेक्ता ब्रमरिशी लिख रहा है या श्वयम भगवान लिख रहे हैं एक एक अक्षर सत्य है अनुभवना हो हमारी रहनी में कमी है हमारे विचारों में कमी है और शदी में कोई कमी नहीं जैसा बोले रहे है अक्षर्षा ऐसा ही नाम है नाम न बचाए तो यह कपराद जीवन भरके साधना को मिट्टी में मिला सकता है एक अपराद पर नाम कवच की तरह बचाता चलाता है जब कोई भी उपाशक उपाश्य देव के शमेप पहुंसता है तो ये देख पाता है कि मुझे घसीटा गया नहीं मैं तो कहीं भी फैल के गिर सकता था मुझे बचाया गया ये कोई दैन्नता की बात नहीं वो तो हरदय जाने मोरी छाती मेरा हरदय जानता है कि मेरा मन मुझे कहां गिला सकता था कहां कहां ब्रिफ्ट कर सकता था अगर मुझे बचाया ना जाता तो जैसे एक अझान, अबोध, बच्चा गंदी चीजों से खेलना चाहता है ऐसे हैं हम उसी खेल में जीवन मितीत कर देते, उन ख ग्रपा को देखिए अभी जो आपको फल मिला इससे बड़ा कोई साधना का फल नहीं आप धाम में बेठे हैं प्रियालाल की महिमा सुन रहे हैं उनका नाम सुन रहे हैं बस पकड़ लेजिए एक भी नाम बिर्थ नहीं जाएगा एक भी छण आप हमारे आराद्य देव की द् शाव वार्ता करते मिले पुराणे श्वर्थ वादत्वं ये वदंति नराधमा तैर जितानि पुल्ण्यानी तद्वदेव भवंति ही मन्नाम कीर्थनं फलं बिविधं निशम्यो नश्रद्धधाति मनुते यदुतार्थ वादं यो मानुसस्तमि दुख चये छिमापी संशार घोर विधारत निपीडितांगं यो मानुसस्तमि दुख चये छिपामी संशार घोर विधारत निपीडितांगं अर्थवादम हरिरनामी संभावयतियो नरह सापापिष्ठो मनुश्यानाम नरके पत्यतिस फुटम जो नराधम नीच पुरुष पुराणों की निंदा करते हैं सास्त्रों की निंदा करते हैं शंतों की निंदा करते हैं और जो शिद्धांत बरणन है उनके जरे सब पनितों की लिखी पाते हैं, ऐसे करते हैं, इनके पास बैठने से सारे पुर्णे नश्ठ हो जाते हैं, उजो कर रहे हैं उनको तो नराधम कहा ही गया है, लेकिन यदि आप ऐसे लोगों के पास बैठेंगे जो सास्त्र निंदा, शंत निंदा, भगवन्ना महि इमा की निंदा बिलकुल नहीं, तुरंत भाग पड़ो वहां से अपने को बचाओ, तभी तो उच्षाह पुर्वक चलते हैं संतों के वच्चन सुनकर, और जहां अशंतों का दुष्टों का शंग किया तो उच्षा छिन हो जाता है, तो आप सोचो ना, जिनके संग से संग भाव का नाश हो रहा है, जाके संग कुमती मती उपजे करत भजन में भंग, तजोरे मन हरी भी मुखन को शंग, जो मनुष्य मेरे नाम शंकिरतन का उपहास करते हैं, कभी बैठ करके ऐसा, मजीरा बजा रहें, नाच रहें, ढोलगा, इसे भगवान मिल जाते हैं, इस नाम कीरतन करते हैं, वही मैं बिलाज मान देता हूं, नाम शंकिरतनम यश्य सर्वपाप प्रणाशन, समस्त पापों का नास करने वाला भवन नाम कीरतन, जो उपहास करते हैं, कृष्ण कृष्ण राधा राधा, दृष्टी है, रुपे पे, दृष्टी है भोगों पे, राधा राधा, कुछ हो जाएगा, हाँ हो जाएगा, एक बार एक शंत आये, हितधाम में, वो साइद उनके हरदे में ऐसा प्रश्ण नहीं होगा, किसी का प्रश्ण लेके कर रहे थे, करे थे, ब्रंदावन में जो फुटपात में और राधावल बिहारी जो के दर्वाजे पर बेठे रहते हैं, राधे राधे करते हैं, तो उनको भगवान से कोई मतलब तो है नहीं हो, तो देखते रहते हैं, जेब से रुपया निकाले और हमें दे, किया इनकी सद्गती हो जाएगी, तो क्या इनकी शमानता बाहर का कोई योगी कर सकता है, किसके दर्वाजे पर बैठे हैं तुम कहां बैठे हो शाधना के हम में और यह कहां किसके भिखारी है बुले राधावल्लब जी के दरवाजे के भिखारी है जानते हूं कितनी बड़ी इज्जत मिल गए इनको ये ब्रह्मा जी को भी सो वाग नहीं प्राप्त है कि राधावल्लब जी के दरवाजे अरे जो जानने वाला हो जब हिसाब करेगा तो उनको श्री जी मिल जाएंगी तुम्हें उन पर दोस्द्रस्टी करने का दंड मिलेगा ये विहारी जी राधा वल्लब जी के विखारी ये ब्रह्मा जी के भी दाता है ऐसा मत समझ लेना सद्गुर्द्व भगवान की सेवा में लाडली कुझ में थे पूर्व की बात है एक निजे जनाए गुरु जी ने का तुमारे शर्षे दुर्गंद आ रहे है चलो बार उनका महराजी हम सावुर नहीं लगाते बोले नहीं ये दुर्गंद है शी नहीं या परात की किया वेक्रिश हो अपनी कुटिया से बस दर्शन करने भैनी जिराद आधावलब जी कुझ में बिचार करो पाहरी कोई सेड़् समोसा 100 और धां तो एक संत पर हमारी बड़ी ऐसेटोकी पर दानो बार बार वो दपका रहा था वो एक बार देने के बाद थी दुबारा फिती बारा ऐसे मांग रहे थे तो हमें लग उनके प्रतियासी हे भाव ना है वो मिलेंगे भी महाराज जी ने पचास रुपे जाओ समोसा करी दो उनको दो और साश्टांग प्रणाम करके हाँ जोड़ उसका हुआ आप च्छमा कर दें या दंड विधान कर दें जाओ करके ऐसा है वो बोले पता है तुमको बस वो उतने ही मांग के खाते हैं इसके बाद हर समय भजन में रहते जानते हो तुम ने तुम किल इतना देख लिया कि बार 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 वो एक समोसा बट रहा है वो बार द्रश्टी किसी पर नहीं पर और शावधान किसी पर कहीं भी यह साधार ना थोड़ी देरे एक गवारिया बाबा है बिल्कुल ऐसे फटे पुराने कपड़म रजले पेटे में बीशों वर्सों से जानते हो जानते हो जीवन हो गया नहीं पाया कैसे रहते हैं मिठाई की दुकान हम जाएंगे ऐसे हाँ पहला दें एक लड्डू दे दिया और खोये वाला एक पेड़ा किसी ने डाइसोग्राम दूद कमंडल में दे दिया ऐसे बंगे अब उनको मांगते दे किया मिठाई में जब आं तुम्हें क्या पता जीवन हो गया नहीं क्या क्या क्यों फ खेट भरते हैं तुम सेठों से मांगो बड़े लोगों से मांगो हम तो एक एक रुपया आगर नहीं दे लिए दूसरी रुपया दो रुपया उसी की सबजी लेते उस जाते इतनी मार्की ने से जब मांगते तो रिक्षा वाले क्यों मेहनत करके कमा रहा है उसका एक लोग उपर चलच चलच करें इसे मांग रहे हैं एक एक रुपया कैसे बावाजी है उनकी बावागिरी को तुम क्या समझ पावगा यह द्धाम है यह मत्सोचो कि यह तो भिखारे कितना रुपया दिन में कमा लेते होंगे 500 रुपया हम करें 1000 रुपया तुम कितने बेइम करोणों देने पर भी कभी एक बार बोले कि ये वगवांग तेरी बड़ी कृपा है नहीं विशेयों के प्रमाद में घूम रहे हो एक बार भी राधा नहीं बोल सकते और जो जेवन राधा को शमर्पित के ये राधा राधा बोले उनको तुम भिखारी देख रहे हो उनके व पिसन सोच तेरा क्या होगा करोणों की भीख मांगने पर हरी ने दे दिया तेरे को एक बार भी तुम लोट करके नहीं बोले है हरी आपकी कितनी कृपा है एक किशोरी आपकी कितनी कृपा है वो तो दिन बर राधे-राधे बोलते रहते हैं खिलवार समझते और राधे- पात्मक बात करें क्या होगा ब्रिंदावन बात से क्या होगा राधा राधा कहने से बिल्कुल ऐसे लोगों का शंग तिनको परस न कीजिए तजी धुरूतिन को पाश जो भगवन नाम में अर्थवाद अर्थवाद मनें अरे कोई भलवल ऐसा नहीं होता है यह सब ऐसे ही बाबा लोग या पंडित लोग या ऐसे ही सब अला मचाते रहते हैं वो लिए अत्यंत पापी हैं साब पापिष्ठो मनुश्यानम नरके पते तिस फुटम ऐसे पापियो को घोर नरक में पचाया जाता है जो भगवन नाम की निंदा भगवन नाम जापक्षंतों की निंदा भगवत शास्त्रों की निंदा ऐसे लोगों के शंग करने से भजन रुक जाएगा ऐसे लोगों के शंग करने से नाम जपने की उतकंठा नस्ठ हो जाएगी इसले पुच्छावधान बचा के रखो नाम जपना कठिन जपके बचाना कठिन बचा के पचाना कठिन और पच गया तो सिद्ध हो गए पुत्र के बहाने से संतों की पेरणा से नारायन नाम में कोई उसकी श्रद्धा नहीं कोई पुज भाव नहीं कोई भगवद भाव नहीं पर पुत्र का नाम नारायन संतों की कृपा से रखा, तो नारायन पुत्र के भाव से पुकार रहा है, बिल्कुल भगवत भाव नहीं, पुत्र के मोशे ग्रशित होकर नारायन उच्चारण किया, तो हरी पारशद आ गए, कल आपने शुना कि यम्दूतों से ततकाल अजामिल जी को मुक्त किया और यम्दूतों से कहा, धर्मात्माओ की शभा में अधर्म के शे प्रवेश पा रहा है, धर्म का शुरूप क्या है, अधर्म का शुरूप क्या है, कल आपने श्रोण किया, भगवत पारशदों ने का हे अम्दूतों इसने एक जन्मी के नहीं करोड करोड जन्मों का प्रैस्चित कर लिया क्योंकि इसने हमारे श्वामी स्री हरी का नाम उच्चरण किया किसी भी बहाने से सही भगवन नाम में अपारशामर्थ है जिसने नाम पर विश्वास कर लिया चाहे किसी भी युग का महात्मा हो देखो श्रश्टी में सबसे पहले जो बड़े महात्मा है वो शनक जी, शनन्दन जी, शनतकुमार जी, शनातन जी ये शनक्षनंदन शनातन कुमार जी हर शमय पाच वर्ष की अवस्था में रेते हैं और दिगंबर रहते हैं कोई वस्त्र शरीर में नहीं ब्रह्मभूद शंपन है पर हर शमय नाम ये जबते रहते हैं हरिश्षरणम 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 सबसे बड़े महात्मा है सृष्टी के प्रारम के शर्ग में ये प्रगट हुए अगर कहा जाए कि कल युग में ही केवल नाम की महिमा है ऐसा नहीं है किशी भी युग में किशी भी महार्शी ब्रम रिशी मुनी रिशी महात्मा भक्त जिनको भी साक्षात कार्व किया गया देखा गया तो वो नाम में रती किये रहे नाम को पकड़ा अगर नाम नहीं है और शब शाधनाय है तो उन्हें परास्त होते देखा गया और जिनके पाश नाम है तो नामी सदै उनकी रक्षा करता रहता है सीम की चाप शकय को उताशू बड़ रखवार रमापति जाशू बड़े रखवार श्री हरी अपने नाम जापक की निरंतर रक्षा करते रहते हैं माया किशी भी तरह से उनको आकरशित नहीं कर सकते हरी रहरति पापानी दुष्ट चित्ते इरप श्मरता अनिच्छया पिस संस्प्रस्टो दहतेव ही पाव कहा जैसे अगनी में दाहि का शक्ति है वो किसी भाव की कुभाव की अपेक्षा नहीं रखती उसका काम है जला देना तो चाहे भाव से छो कुभाव से छो या जबरजस्ती कोई छुआ दे तो आप जल जाएंगे दाहि का शक्ति है ऐसे ही कहते हैं नाम में पापों को भश्म करने की और भगवत प्राप्ति कराने की सामर्थ है जैसे अगनी में दाहि का शक्ति ऐसे नाम में पाप भश्म करने वाली और भगवत प्राप्ति कराने वाली ये शामर्थ है अब इस नाम को चाहे जितना कोई दुष्ट पुरुष हो जपने लगे उच्चारण करने लगे उसके शारे पाप भश्म हो जाएंगे और भगवत प्राप्ति का पात्र बन जाएगा दुष्ट चित्यरप इश्मर्थ हा वो दुष्ट है सास्त्र बिरुद्धाचरण करता रहा है पर किसी कारणों से संतोशमागम हो गया भगवन नाम महिमा शुनी और उसके रदे में आ गया कि अब तो नाम जब करेंगे क्योंकि मुझे जैसे पापी का भगवान की शिवाप कोई भी उद्धार करने वाला नहीं कोई मेरा शायोगी नहीं और नाम का अश्रे ले लिया उले समस्त पापों का नाश करके उसे भगवत प्राप्ति करा देगा नाम जैसे कोई कहे तो भगवन नाम केवल पाप ही नश्ट करता है तो कहते नहीं हरी हरे नमः जो ऐसा उच्चारण करता है मानुस्त ने मोक्ष प्राप्ति के लिए कमर कशली अर्थाद ये नाम उसे मोक्ष भी प्रदान करेगा किशी भी मार्ग का कोई भी पति खोवर नाम जापक होगाई जो सच्चा उपाशक है ब्यर्थ के ज्ञान से परंपद की प्राप्ति नहीं होती वेदांत पढ़के जान लिया कि मेरा स्वरूप ब्रह्म में है वो पहले भी था वो अब भी है वो आगे भी रहेगा फर्क क्या पढ़ा अब तुम्हारे उपर किशी भी तरे के देहों का कोई प्रभाव किसी भी विशे किसी द्वंद का कोई भी प्रभाव नहीं पढ़ना चाहिए यदि जान गए हो ऐसा संभव इसलिए बड़े बड़े ज्ञानी महात्मा भी निरंतर भगवन नाम जब करते हैं भगवान शंकर्श बढ़कर कोई ज्ञानी थोड़ी होगा निरंतर नाम जब करते हैं और समय वितीत करते हैं भगवत लीला गान और स्रमन करके श्वयम भगवान होते हुए भी संतों की सभा में गुप्त रूपशे जाते हैं और भगवान की मंगल में इक था सुनते हैं भगवान शंकर के ही अवतार श्रीहनमान जी महराज है जहां कई भगवत चरित्र होता हरी चरित्र होता है किशी न किशी रूप में आकर के ये महाभागवजन कथा सुगते है ग्यान का परिणाम यही है कि हरी श्मरण में तुम्हारी एक एक बरती लग जाए चाहे जितने बड़े ग्यानी महापुरुशों हो देखा है वो नाम में निरंतर निरंतर नाम चल दा है सन्याशी महापुरुशों का जो मार्ग वेदांत मार्ग है प्रणोहर समय जबते है ओम नमोन आराय राय ऐसा जबते है हरी ओम तत्षद ओम हरी एशी ओम भी हरी का नाम है हरी का तो नाम है ये वही तत है वही शत है जो तत्षब्द है उनी के लिए शंबोधन है जो तत है वही शत है इसलिए तत्षद हरी ओम तत्षद वही तत्वम अशि ये महावाक के है शारवात भगवन नाम जब नहीं है तो तुम्हारा ज्ञान माया को बाधित नहीं कर पाएगा ज्ञान होते विए भी माया तुम्हें बाधित कर देगी इतनी प्रचंडा करशन सकती है कि और ज्ञानियों की तो बात जाने दो मोहिनी रूप देखकर भगवान शिव भी कुछ छण के लिए मोहित हो गए तो ये माया मोहिनी ही तो है जो ज्ञानी नाम पिदे देवी जो माया शक्ती है वो चेतान शिहरती बड़े बड़ों की ज्ञानियों की चेतना इसलिए मापरु केते ना जानो छेनंत कवन बुदि घटैं प्रकासित छुटी चेतन जुआचेत त्यवु मुनी भैविस्वा सित पाला सरशुर इंद्र कलप कामिनि मन पंध्या परिवदेह दुख द्वंद कौन क्रम काल निकंध्या यही डरही डरपिहरिवन सहित जिनो भ्रमही गुन सलिल पर जी नामन मंगल लूकति हूँ आहा शुहरिपद भजु न बिलंब के बड़े बड़े ज्यानियों की च चेतान सिदेवी भगवती हिसा बलादा कृष्य मुहाय महा माया प्रिक्षती अगर कोई बद्शक्ता है तो जिसकी जिव्या पर नाम चल रहा है विश्वास कीजिए सक्रदुचरितमेन हरिदित्यक्षरत द्वयम बद्धा परिकरिस्तेन मोक्षाय गमनम प्रती जिसने हरी हैशा उच्शारण करना प्रारंब कर दिया उसने मोक्ष के लिए कमर कसली और गमनम प्रती वो मोक्ष पदवी की तरप जा रहा है अगर हरिवन्ष उच्शारण कर लिया तो निकुंज की तरप जारा प्यारी जूसे मिलने के लिए कैसे उपापी क्यों नहो हरिवन्ष नाम जो ले तो अलक लड़ेती रीजिके महल खवाशी दे बड़ी महिमा है ये प्रशिद्ध प्रेम धर्म नाम जापक के ही हिरदय में प्रगट होता है प्रगट धर्म जैसे जानिये स्री हरिवन्ष नाम जाहिये नाम सिद्ध पहचानिये स्री हरिवन्ष नाम सबसिद्ध सवेरशिक विलशे नव निधी भुगतें देही और नजाचही पूशन भरन चिंत कराही सी हरिवंस विभो विलशाई सी ब्रंदावन की माद्वि नाम नाम रटत आई सवसोह जितनी जानकारियां है ब्रह्म की, जगत की, भगत की, निकुञ्ज की सब नाम रटत आई सवसोह देहुश्वद्धिक्रपा करिमोही क्या इसी नाम की माला चलती रहे ओई शुगुन माला रचो नित्य सुकंठ जुपहिरों तास जस्वरनो हरिवंस विलाज श्री हरिवंस शेहना गाई हो